हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका STUDY WITH MATH पर। फ्रेंड्स, आज की एक लेटेस्ट और बहुत बड़ी अपडेट आ रही है जो आपके आरआरबी, एनटीपीसी और ग्रुप डी के एग्जाम से रिगार्डिंग आ रही है। क्योंकि फाइनली फ्रेंड्स आपको पता होगा एनटीपीसी का एग्जाम जो है तो वो 15 दिसंबर से स्टार्ट होने वाला था, लेकिन रेलवे ने जब से घोषणा की है कि आपका मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम 15 से 23 दिसंबर के बीच होगा, तो सभी स्टूडेंटों के मन में एक ही सवाल इस समय है कि एनटीपीसी का एग्जाम कब होगा। फाइनली फ्रेंड्स उसी से रिलेटेड आपके आरआरबी भोपाल के ऑफिशियल वेबसाइट पर एक बहुत बड़ी अपडेट आई है, जिसमें आपके एग्जाम कब होगा, आपको एग्जाम का रिलेटेड आपका शेड्यूल कब तक आएगा उसके बारे में वहां पर बताया गया। इसलिए फ्रेंड्स मैं आपको इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल्स में इसमें बताऊंगा कि आपको वहां पर क्या इन्फॉर्मेशन दी गई, इसलिए आप बिना स्किप के वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और यदि आप चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना, क्योंकि आपको रेलवे एग्जाम से जुड़ी हुई पल पल की अपडेट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट थे जिनकी मांग थी सर हमारे लिए एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए आप फ्री में Mock Test प्रोवाइड कराए। तो फ्रेंड्स मैंने फाइनली जो भी आप स्टूडेंट हैं आप सबके लिए एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए फ्री में Mock Test प्रोवाइड करा रहा हूँ, जो आपको अनअकैडमी जैसे बड़े प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगी, क्योंकि आपको भी पता है कि अनअकैडमी कितना बड़ा प्लेटफॉर्म है। जो आपके लिए फ्रेंड्स ये 7 नवंबर से 28 नवंबर तक फ्री में टेस्ट चालू हो चुका है, जो आपका 7 नवंबर का टेस्ट आप मिस कर चुके हैं, लेकिन अब ये 14 नवंबर का जो टेस्ट होने वाला है आप इसको मिस मत करना। ये टेस्ट आपको सुबह 10 बजे अनअकैडमी ऐप पर जाना है, वहाँ से आप जो है तो इस टेस्ट को दे सकते हैं। फ्रेंड्स फाइनली यदि आपने अभी तक अनअकैडमी ऐप को इंस्टॉल नहीं किया, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप उस ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स इस टेस्ट की खासियत ये है कि आपको ये जो टेस्ट है ये टॉप एजुकेटरों द्वारा तैयार किया गया है। इसके अलावा इसका जो है आपको ऑल इंडिया इसमें आपकी क्या रैंक है वो भी आपको पता चलेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं ये जो है इसका आपके लिए एनालिसिस कराया जाएगा, जो एक एक क्वेश्चन का आपको वीडियो के माध्यम से, वो भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो फाइनल फ्रेंड्स आपका जो ये टेस्ट होने वाला है 14 नवंबर को, कल, कल की डेट में आप इसको अटेंड करेंगे। इसके बाद आप 21 और 28 नवंबर के भी जो टेस्ट होने वाले उसको भी आप अटेंड करिएगा। फ्रेंड्स बहुत सारे स्टूडेंट मन में केवल यही करते थे कि हमारा जो है टेस्ट में मार्क्स कम आ रहा है। तो मैं आपको बता दूं बहुत सारे टेस्ट स्टूडेंटों का 55 से 60 नंबर ही टेस्ट में आता है मार्क्स। तो उनके लिए अब आपको क्या करना है, आपने जैसे अनअकैडमी पर आज मैं अनाउंस कर दिया हूँ, वहाँ पर 10 एम से जो टेस्ट स्टार्ट हो रहा है आपको वो टेस्ट देना है। उसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, आपका कितना मार्क्स आता है वो हमें आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और ये भी बताइएगा कि आपकी जो रैंक है वो रैंक क्या आ रही है, क्योंकि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि एनालिसिस करने में आप कहाँ पर गड़बड़ी कर रहे हैं। यदि आपसे कुछ भी गड़बड़ी हो रही है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको ये वीडियो बनाऊंगा और सेपरेट वीडियो बनाकर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है तो अपने मार्क्स को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स आप सभी के स्टूडेंटों के मन में केवल एक ही सवाल है कि एनटीपीसी का एग्जाम कब होगा, तो उसके रिगार्डिंग जो यहाँ पर इन्फॉर्मेशन आई है मैं आपको वो नोटिस आपको दिखा रहा हूँ।
फ्रेंड्स आप इसको जैसे ही नोटिस को नीचे करके आएंगे तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके लिए C N number zero three two zero one nine, जो C N number zero three two zero one nine होते हैं ये आपके आरआरसी ग्रुप डी के एग्जाम से रिकॉर्डिंग होते हैं। अब यहाँ पर क्या इन्फॉर्मेशन आई मैं इसको आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपके सामने जो नोटिस है वो ओपन होकर आ चुका है। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इस नोटिस में क्या क्या इन्फॉर्मेशन आई है। Government of India, ministry of railway, railway recruiting board, ये आपका जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा ये जो नोटिस है वो पब्लिश किया गया है। सी एन नंबर, यहाँ पर सी एन नंबर देख सकते हैं, C N number zero three two zero one nine, ये जो आपका recruitment of virus post है मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड करें। फाइनली फ्रेंड्स जो आपका C N number zero three two zero one nine ये आपके मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी और आपके जो है तो ग्रुप डी एग्जाम से रिकॉर्डिंग है। यहाँ पर क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी गई मैं आपको दिखा रहा हूँ। Application were by invited eligible candidate, यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये बता रहे कि आपका जो एलिजिबल कैंडिडेट थे जो आपके मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी के लिए उनके लिए जो ये जो है तो नोटिस जारी किया गया था ये। इसके अलावा क्या बताया गया यहाँ पर कि the scrutiny application was completed and application status link was provide. यहाँ पर बताया गया कि आपका जो एप्लीकेशन आपने किया था उसकी जो है तो जांच पूरी तरीके से कर ली गई और फाइनली जो है तो उसका लिंक भी जारी किया गया जो किया गया था आपका 15 अक्टूबर से लेकर 20 अक्टूबर 2020 के बीच में, जिसमें फाइनली बहुत सारे स्टूडेंटों के जो एप्लीकेशन फॉर्म भी है वो भी रिजेक्ट हो गए और बहुत सारे स्टूडेंटों के जो है एप्लीकेशन स्टेटस एक्सेप्ट किए गए। जिनका एप्लीकेशन स्टेटस एक्सेप्ट कर लिया गया तो उनका जो है तो कोविड नाइन्टीन की जो आपकी गाइडलाइंस है उसको ध्यान में रखते हुए आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। वो एग्जाम आपका कराने के लिए जो टेंटेटिव डेट रखी गई है वो रखी गई आपकी 15 दिसंबर 2020 से आपकी 23 दिसंबर 2020 के। तो फाइनली फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो आपका मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी के एग्जाम होने वाला है वो 15 दिसंबर से 23 दिसंबर के बीच में होने वाला है। तो फाइनली फ्रेंड्स सभी स्टूडेंटों के मन में है कि पहले एनटीपीसी का एग्जाम 15 दिसंबर से स्टार्ट होने वाला था, लेकिन क्या हुआ है कि आपका मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम कराया जा रहा है, तब आपका एनटीपीसी का एग्जाम का होगा। तो फाइनली फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इसके पहले जो आपके रेलवे की प्रीवियस वैकेंसी आई थी आपकी एएलपी जो जिसमें कहते लोको पायलट की, इसके अलावा आपकी जो है तो ग्रुप डी 2018 की आई थी। जब आपके इन दोनों वैकेंसियों के यदि एग्जाम के बीच में यदि आप डिफरेंस देखते हैं तो ये जो आपका लोको पायलट के एग्जाम हुआ था वो 31 अगस्त को जो है तो कंप्लीट हुआ था और आपका जो ग्रुप डी का एग्जाम चालू हुआ था वो 17 सितंबर से चालू हुआ था। फाइनली फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यदि यहाँ पर देखेंगे दोनों एग्जामों के बीच में 17 दिन का जो ये गैप है, तो फाइनली यदि इतना भी गैप आपका जो है तो दोनों एग्जामों के बीच में इतना भी डिफरेंस रखता है आपके एनटीपीसी और मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी के एग्जाम में, तो फाइनली आप भी देख सकते हैं कि आपका जो एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी है वो 10 जनवरी से एबव ही होगी। तो फाइनली फ्रेंड्स आप इस नतीजे पर यहाँ से पहुँच सकते हैं आपका जो एनटीपीसी का एग्जाम होने वाला है वो दस जनवरी के बाद ही होगा। तो फाइनली फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, आपको अपन इसमें आपके लिए काफ़ी अच्छा टाइम मिल चुका है, क्योंकि जब आपका एग्जाम पंद्रह दिसंबर से था तो बहुत सारे स्टूडेंटों के मन में सवाल था कैसे कम तैयारी कर पाएंगे, हमारे पास काफ़ी कम टाइम है। लेकिन आपके पास अब अच्छा खासा टाइम मिल चुका है, आप अपने आप प्रिपरेशन को एक महीने आपका टाइम मिला, आप अपने प्रिपरेशन को जो है तो हाई लेवल पर ले जा सकते हैं। आप ऑनलाइन टेस्ट भी दे सकते हैं, आपके लिए मैं Test Series भी फ्री में प्रोवाइड करा रहा हूँ वहाँ पर।
फ्रेंड्स जैसे मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बता दिया हूँ, आज आपके लिए अनअकैडमी में जो है तो आपके लिए फ्री लाइव टेस्ट है जो आपका 10 ए एम से जो है तो लाइव हो जाएगा। आप वहां पर जाइए अनअकैडमी ऐप पर, यदि उस ऐप को अभी तक आपने इंस्टॉल नहीं किया है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाइए उसको इंस्टॉल कीजिए और वहाँ पर टेस्ट दीजिए और आपका कैसा टेस्ट रहता है आप वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और वहाँ पर उसका एनालिसिस भी होगा, आप उसको एनालिसिस करना है। इसके बाद आप जो है थर्ड Mock Test दे पाएंगे इक्कीस नवंबर को, और जो फोर्थ Mock Test है वो अट्ठाईस नवंबर को, वो भी आप जरूर देना। फ्रेंड्स आइए मैं आपको आगे दिखाता हूँ आपके एग्जाम के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है,
वहाँ पर भी आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो फाइनली फ्रेंड्स अब आपका इस सवाल है कि ग्रुप डी का एग्जाम कब होगा, तो मैं आपको बता दूं जो आपका ग्रुप डी का एग्जाम होने वाला है वो ग्रुप डी का एग्जाम जो है तो आपके NTPC exam के कंप्लीट होने के बाद होगा। तो आपका एनटीपीसी का जैसे एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपके आरआरसी ग्रुप डी का एग्जाम चालू किया जाएगा। तो आपको मान के चलिए आपका जो इसमें एक करोड़ छब्बीस लाख के आसपास आवेदन किए गए, तो आपका जो एग्जाम होने वाला है तो एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी है। फाइनली फ्रेंड्स आपका एग्जाम जो है तो डेढ़ से दो महीने चलेगा, तो आपका एग्जाम जो होने की पॉसिबिलिटी है पंद्रह मार्च के आसपास आपका खत्म होगा। तो आपका जो ग्रुप डी का एग्जाम है वो दो हज़ार इक्कीस में आपका एग्जाम जो है तो अप्रैल में होने की पॉसिबिलिटी है, इसलिए आप भी अपने प्रिपरेशन को ध्यान में रखते हुए काफ़ी अच्छी तैयारी कर सकते हैं। फाइनली फ्रेंड्स आपके लिए ये जो इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी मैंने सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर दिया हूँ। यदि फिर भी आपके एग्जाम से रिगार्डिंग कोई भी मन में डाउट है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट को रिप्लाई करूंगा। फ्रेंड्स मैं आपको मिलता हूं नेक्स्ट अपडेट के साथ STUDY WITH MATH पर।